हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome back to new good way. आज दोस्तों 9 अक्टूबर 2021 और 9 अक्टूबर 2021 के जो भी Daily Current Affairs के Question बनते हैं उन्हें हम आज डिटेल से डिस्कस करेंगे। आज का 10 Question का वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं दोस्तों। वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इसका बेल आइकन है वो जरूर प्रेस करें ताकि Daily के जो मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूँ उनका नोटिफिकेशन है वो आपको मिलता रहे। अब 9 अक्टूबर है तो 9 अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। विश्व डाक दिवस या विश्व डाकघर दिवस है वह मनाया जाता है। जो विश्व डाक दिवस है वो प्रत्येक वर्ष 9 अक्टूबर को मनाया जाता है, जिसमें ये सबसे पहले जो स्विस कैपिटल बर्न है उसमें अठारह सौ चौहत्तर में जो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की वर्षगांठ के रूप में मनाया गया था और उन्नीस सौ उनहत्तर में, सन उन्नीस सौ उनहत्तर में टोक्यो में जो यूपीयू है उसने कांग्रेस ने इस दिन को विश्व डाक दिवस के रूप में घोषित किया और तब से यह दुनिया भर में प्रत्येक वर्ष 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस या विश्व डाकघर दिवस मनाया जाता है। चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं Question नंबर 1 से। Question नंबर 1 है कि भारतीय व्यंजन जो मिहिदाना है जो एक जीआई टैग उत्पाद है, यह व्यंजन किस राज्य से संबंधित है? तो आंसर है दोस्तों पश्चिम बंगाल से। पश्चिम बंगाल जो मिहिदाना है वही पश्चिम बंगाल का एक मीठा व्यंजन है और यह एक जीआई टैग उत्पाद बन गया अभी, जिसमें यह हाल में काफ़ी खबरों में चल रहा है क्योंकि जो वर्तमान में प्राप्त जो मिहिदाना उसकी पहली खेप है वह बह, बहरीन है वहाँ पर निर्यात की गई है और जीआई टैग कृषि प्राकृतिक या विनिर्मित जो वस्तुएं हैं उनके लिए जारी किया जाता है, जिनमें से एक अद्वितीय गुणवत्ता और प्रतिष्ठा जो इसके भौगोलिक मूल से संबंधित है उसमें अनेक विशेषताएं होती हैं जिनको ये जीआई टैग है वह दिया जाता है। पश्चिम बंगाल है तो पश्चिम बंगाल के बारे में और पढ़ लेते हैं। पश्चिम बंगाल की राजधानी क्या है? तो पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता। कोलकाता है वो पश्चिम बंगाल की राजधानी। और पश्चिम बंगाल की स्थापना कब हुई? तो ये हुई थी 26 जनवरी 1950 को। और पश्चिम बंगाल के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री कौन है? तो वह है ममता बनर्जी। और ये ममता बनर्जी कौन सी पार्टी से? तो ये ए I T S से। और प्रेजेंट टाइम राज्यपाल कौन है पश्चिम बंगाल के? तो ये हैं जगदीप धनखड़, जो काफ़ी चर्चाओं में रहते हैं जगदीप धनखड़ जी। और प्रेजेंट टाइम में यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, वो भी अभी काफ़ी बयानों में रही थी अपने। और पश्चिम बंगाल है तो पश्चिम बंगाल का उच्च न्यायालय कौन सा लगता है? तो वो लगता है कलकत्ता उच्च न्यायालय। और पश्चिम बंगाल में काफ़ी देखने योग्य चीज़ें हैं, जैसे दार्जिलिंग है, मालदा है, ये चीज़ें हैं, काफ़ी फेमस चीज़ें हैं वहाँ की, दार्जिलिंग वगैरह। नेक्स्ट Question है Question नंबर टू, किस राज्य सरकार ने भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप है वह फिश वाले इसको लॉन्च किया है? तो आंसर दोस्तों ये असम के द्वारा किया गया है, असम के द्वारा। जो असम में मछली पालकों के लिए एक फिश वाला ऐप है उसको लॉन्च किया गया है। यह भारत का पहला ई फिश मार्केट ऐप कहा जा रहा है, जिसमें इस ऐप के माध्यम से जो खरीदार और विक्रेता हैं उनको दोनों को मछली, जलीय जो कृषि उपकरण है और दवाएं, मछली फीड और मछली बीज है वो ऑनलाइन एक ही प्लेटफॉर्म पर बेचने पर मदद मिलेगी। और इस ऐप में राज्य के जो मत्स्य विभाग उसके सहयोग से एक्वा ब्लू ग्लोबल और aqua culture solutions private limited के द्वारा ये विकसित किया गया था। अब असम है तो असम के बारे में और पढ़ते हैं। असम की राजधानी क्या है? तो असम की राजधानी है दीसपुर। और प्रेजेंट टाइम असम के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है हिमंत बिस्वा, हिमंत बिस्वा शर्मा, ये प्रेजेंट टाइम असम के मुख्यमंत्री। और राज्यपाल कौन है असम के? तो राज्यपाल है असम के जगदीश मुखी, जगदीश मुखी वो असम के प्रेजेंट टाइम राज्यपाल है। और असम का उच्च न्यायालय कौन सा लगता है? तो वह है गुवाहाटी उच्च न्यायालय असम का। और असम की स्थापना कब हुई? तो असम की स्थापना हुई थी 26 जनवरी 1950 को। और असम में टोटल कितने जिले हैं? तो असम में टोटल 33 जिले हैं। नेक्स्ट Question है Question नंबर थ्री, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में जो स्वामित्व योजना के तहत तीन हजार गांव के एक लाख इकहत्तर हजार जो लाभार्थी हैं उनको ई संपत्ति कार्ड वो वितरित किए हैं? तो आंसर दोस्तों ये मध्य प्रदेश में, जो मध्य प्रदेश है उस राज्य में वितरित किए गए हैं। ये जो प्रधानमंत्री के द्वारा ये वितरित किए गए हैं, इस योजना का एक लक्ष्य रखा है। इस योजना का लक्ष्य है कि देश के जो गांवों में लोगों की उनकी आवासीय जमीन का मालिकाना हक है वो देना। और केंद्र सरकार है वो दावा कर रही है कि ये योजना वो ग्रामीणों को आत्मनिर्भर बनाने की दिशा में बेहतर ही काम करेगी। अब मध्य प्रदेश है तो मध्य प्रदेश के बारे में और पढ़ते हैं। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है? तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। और प्रेजेंट टाइम मध्य, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है शिवराज सिंह चौहान।
शिवराज सिंह चौहान है वो मध्य प्रदेश के प्रेजेंट टाइम मुख्यमंत्री। और राज्यपाल कौन है मध्य प्रदेश के? तो मध्य प्रदेश के प्रेजेंट टाइम राज्यपाल है मंगूभाई छगन भाई पटेल, छगन भाई पटेल। और मध्य प्रदेश में टोटल कितने जिले हैं? तो मध्य प्रदेश में टोटल बावन जिले हैं। और मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय कौन सा लगता है? तो वो मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय जबलपुर का लगता है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फोर, विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ ने जो दुनिया की पहली किस वैक्सीन के बच्चों पर व्यापक इस्तेमाल की जो सिफारिश है वो की है? तो आंसर दोस्तों ये मलेरिया के लिए की गई है, जो डब्ल्यू एच ओ ने की है मलेरिया के लिए। जिसमें डब्ल्यू एच ओ है इसने विज्ञान और बच्चों के स्वास्थ्य और जो मलेरिया नियंत्रण के लिए एक बड़ी उपलब्धि करार दिया है, जिसमें यह वैक्सीन है वो मच्छर जनित बीमारी के खिलाफ एक विश्व का पहला टीका है। मलेरिया से एक वर्ष में दुनिया भर में लगभग चार लाख जो लोग से अधिक, चार लाख से भी अधिक लोगों की मौत भी हो चुकी है। नेक्स्ट Question है Question नंबर फाइव है, आईपीएल के एक सत्र में सबसे ज्यादा उनतीस विकेट लेने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो आंसर दोस्तों हर्षल पटेल हैं, वो पहले खिलाड़ी बन गए हैं हर्षल पटेल। इन्होंने छह अक्टूबर को जो अबू धाबी में शेख जायद स्टेडियम में एक मैच खेला था, उस मैच में इन्होंने शानदार गेंदबाजी की और सनराइज हैदराबाद के खिलाफ तीन विकेट लिए और इसी दौरान उन्होंने अपने नाम की एक उपलब्धि वो हासिल की है। जो पटेल हैं इन्होंने आईपीएल के एक सीजन में सबसे ज्यादा विकेट हासिल करने वाले भारतीय गेंदबाज वो बन चुके हैं। इनके साथ ही जो जसप्रीत बुमराह है उनको भी इन्होंने पटेल ने पीछे छोड़ दिया। अब तक हर्षल ने उनतीस विकेट ले चुके हैं और बीते साल जो बुमराह है इन्होंने मुंबई इंडियंस की तरफ से खेलते हुए सत्ताईस विकेट वो अपने नाम किए थे और दो हज़ार सत्रह में जो भुवनेश्वर कुमार है इन्होंने छब्बीस विकेट वो लेकर रिकॉर्ड बनाया था और अभी हर्षल पटेल ने एक रिकॉर्ड है वो अपने नाम किया है। नेक्स्ट Question है question number six, Jim Corbett park का नाम बदलकर क्या कर दिया है? तो आंसर दोस्तों ये जो रामगंगा नेशनल पार्क है वो नाम अब रख दिया है जिम कॉर्बेट पार्क का। जो ये कहाँ पर है? तो ये है उत्तराखंड में। उत्तराखंड में उत्तराखंड के जो कार्बेट टाइगर रिजर्व का नाम है वो अब जल बदल दिया है और इस नेशनल पार्क का नया नाम है वो रामगंगा नेशनल पार्क हो गया है। और इसमें अब जो अश्विनी चौबे हैं उसने नेशनल पार्क का नाम बदलकर रामगंगा राष्ट्रीय उद्यान करने का इसलिए ऐलान किया। और साल जब उन्नीस सौ छत्तीस में इस पार्क की स्थापना के समय इस पार्क का नाम था वो हेली नेशनल पार्क रखा गया था। अब इसका नाम बदलकर रामगंगा नेशनल पार्क है वो कर दिया गया। नेक्स्ट Question है Question नंबर सेवन, किस राज्य ने अपनी स्वास्थ्य सूचना प्रबंधन प्रणाली परियोजना के तहत प्रत्येक नागरिक को एक अद्वितीय स्वास्थ्य कार्ड जारी करने का निर्णय लिया है? तो आंसर है दोस्तों ये दिल्ली के द्वारा। दिल्ली है तो दिल्ली की सरकार ने ये निर्णय लिया है। तो दिल्ली सर, दिल्ली सरकार है, इन्होंने जो एच I am S है इस परियोजना के तहत जो केंद्र शासित प्रदेश के प्रत्येक नागरिक को एक अद्वितीय कार्ड, स्वास्थ्य कार्ड है वो जारी करने का प्रस्ताव को मंजूरी दी है। और ये कार्ड प्राप्त करने के लिए न्यूनतम पात्रता मानदंड है वो तय किया है, जिसमें वयस्कों के लिए स्वास्थ्य कार्ड के लिए एक वोटर आईडी एकमात्र अनिवार्य दस्तावेज होगा और बच्चों के लिए उनके माता पिता की आईडी के आधार पर भी ये स्वास्थ्य कार्ड है वो जारी किया जाएगा। अब दिल्ली है तो दिल्ली के प्रेजेंट है मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल। और उप मुख्यमंत्री कौन है? तो वो है मनीष सिसोदिया। दिल्ली है तो दिल्ली कौन सी यमुना नदी के किनारे पर बसी हुई है? तो यमुना नदी के किनारे पर बसी हुई है। दिल्ली का पुराना नाम क्या था? तो ये था इंद्रप्रस्थ। नेक्स्ट Question है Question नंबर एट, पूर्वोत्तर पूर्वोत्तर के लिए खाद्य तेल ऑयल पाम पर राष्ट्रीय मिशन पर व्यापार शिखर सम्मेलन है वो कहाँ आयोजित किया जाएगा, किया गया था सॉरी, तो ये गुवाहाटी में आयोजित किया गया था। जो खाद्य तेल पर राष्ट्रीय मिशन पर एक व्यापार शिखर सम्मेलन है वो पूर्वोत्तर में जो पाम तेल है, तेल पाम, उसे गुवाहाटी में आयोजित हुआ है, जिसकी अध्यक्षता वो केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं प्रेजेंट टाइम नरेंद्र तोमर, इन्होंने अध्यक्षता की थी। और खाद्य तेल पर राष्ट्रीय मिशन है वो पाम तेल, इस पर एक केंद्र योजना भी चालू की गई है जिसका लक्ष्य है वो 2025-26 तक ताड़ के तेल के लिए लगभग 6.5 लाख हेक्टेयर जोड़ना है। नेक्स्ट Question है Question नंबर नाइन, स्वामित्व योजना है वह किस मंत्रालय के द्वारा लागू की गई है? तो आंसर दोस्तों ये पंचायती राज मंत्रालय के द्वारा लागू की गई है। अब ये है क्या स्वामित्व, इसका अर्थ क्या है? तो स्वामित्व का अर्थ है सर्वे ऑफ विलेज आबादी and mapping with improves technology in village area. यह जो पंचायती राज मंत्रालय है उसकी एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है और इस योजना के तहत जो ड्रोन का उपयोग करके भूमि की पार्सल की मैपिंग कर ग्रामीण आबादी वाले जो क्षेत्र हैं उनमें संपत्ति का समस्त स्पष्ट स्वामित्व वो स्थापित किया जा सके। और इसी योजना के तहत जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं इन्होंने इस योजना के तहत मध्य प्रदेश में ही एक लाख इकहत्तर हजार से अधिक लाभार्थियों को ई प्रॉपर्टी कार्ड भी वितरित किए हैं। और आज का नेक्स्ट और लास्ट Question है Question नंबर टेन, 2021-22 में बजट में घोषित मित्रा है वह किस योजना, किस क्षेत्र से संबंधित है? यह आंसर है कपड़ा क्षेत्र से। जो कपड़ा क्षेत्र का के विकास और भारत को कपड़ा में वैश्विक नेता के रूप में स्थान देने के लिए जो केंद्रीय बजट 21-22 है, इसमें PM mega integrated textile region and apparel है मित्रा, इसकी फुल फॉर्म है ये, इसकी घोषणा की है। सरकार ने लगभग 4445 करोड़ रुपए की यह लागत से सात मेगा टेक्सटाइल पार्कों की स्थापना को मंजूरी दी है और इन पार्कों में से जो 21 लाख लोग हैं उनको रोजगार मिलने की भी उम्मीद है, वो बताई जा रही है। चलो दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। आज का वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। Thank you all of you.